हे नमस्कार दोस्तों मेरा लब एप्रेंस और दोस्तों आप सभी का सवागत है एक और नई ब्रैंड न्यू वीडियो में आज जो भी यूट्यूबर्स हैं खासकर कि टेक यूट्यूबर्स हैं उनके लिए काफी इंट्रस्टिंग वीडियो होने वाला है क्योंकि आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि जो इतने भी इस्टैबलिश्ट यूट्यूबर्स हैं वो टेक न्यूज कैसे जमा करते हैं और इसके लिए आज मैं एक प्रॉपर सलुशन देने वाला हूँ कि जो लोग भी अपने चैनल पर टेक न्यूज देना चाहते ह हैं तो यहां पर मेरे पास है एक न्यूज एप और काफी इंट्रस्टिंग न्यूज एप है इस एप का नाम है गॉट इट अब गॉट इट से आप समझ सकते हैं कि कोई भी न्यूज आपको बहुत असारी से इस अप के जरीए मिल सकती है और इस एप को कुछ ऐसी चीज़ से भरा रहता है पूरा इंटरफोर काफी सिंपल है आप यहां पर पर अपने सब थाबयक न्यूज पर सकते हैं यहां-पर न्यूज आप से पर अपको श्रीपर से पढ़ेंगे उससे आप पूरी न्यूस के बारे में अच्छे से समझ पाएंगे तो मतलब आपको अपना दिमाग मारने की ज़रूरत नहीं है पूरा आर्टिकल पढ़ने के लिए नेक्स चीज है specific news अब specific news से आप समझ सकते हैं कि किसी भी particular topic के बारे में आपको एक specific जानकारी मिल जाए अब किसी भी normal news app में देखेंगे या फिर newspaper में देखेंगे तो मौँ पे तरह तरह की news भरी बड़ी रहती है जिनका आपके interest से कोई लेना देना भी नहीं होता तो आप य personalized tab से आप समझ सकते हैं कि जिस भी आप category को subscribe करेंगे जिस भी topic को subscribe करेंगे उसके एक अलग tab में नाम आ जाता है ताकि आपको दो tab आते हैं यहाँ पर एक discover का और एक your tab करके अगर आप your tab में देखेंगे तो आपको यहाँ पर अपने जितने भी आपने चैनल सब्सक्राइब करें हुएं जितने भी news articles आपने subscribe करें हुएं उसी topics related आप news देखना चाहते हैं तो आप directly यह और section में जाके देख सकते हैं नहीं तो आपको नए जितने भी topics हैं अगर आपका interest किसी और चीज में आ गया है तो आप वहाँ पर discover वाले tab में जाके news tab में जाके देख सकते हैं य आपको किसी भी news app की थुरू notification तो आते ही होंगे लेकिन जो एकदम अलग बात है इसकी वो यह कि आपको अपने interest के topic से भी notification आएंगे for example मैंने आपे mobile category को subscribe कर रखा है मेरे चातम के मैं कोई भी mobile category से related कोई भी news आए तो मैं मिस ना करूँ तो मैं बस वहाँ जाके उस पर tap का button दबा दूँगा notification वाला उसके बाद जो भी news update होगी mobile से related उसके पास मेरे पास तुरंत जैसे ही update होगी वैसे ही notification आ जाएगा कि इस particular mobile के बार में news update कर दी गई है आप जाके देख लीजिए तो इस यह notification alert काफी handy बनाता है और आपको रखता है सबसे updated सबसे आगे और अगर आप एक tech related youtuber है और अपने चैनल पर आप news देने की सोच रहे हैं तो इस app को आप consider कर सकते हैं बाइदर दोस्तों बाकी आपकी पूरी राय है कि आपको यह app कैसी लगी अगर news से आपको updated रहना है तो आप इस app को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं मेरे नामे प्रेंस आशर अपन नेड़ी वीडियो में तब तक लिए जय हैं वन्दे मात्रम धन्यवाद